RRRLF राजा राम मोहन राय library foundation है आपका। तीन जो आर दे रखे हैं वो राजा राम मोहन रॉय, एल एफ का मतलब है लाइब्रेरी फाउंडेशन। देखिए दो तरह की लाइब्रेरीज की बात करी थी हम, मैंने आपको शुरुआत में आपको एक मैंने आपको बताया था पब्लिक लाइब्रेरी, ठीक है, और दूसरी हमने बात करी थी एकेडमिक लाइब्रेरीज का। जब क्लासिफिकेशन करते हैं शुरुआत में, आप मेरे वो कई सारे वीडियोस हैं मैंने आपको वो भी दे रखे हैं। मैंने बात करी आपसे, मैंने कभी आपसे कहा एकेडमिक लाइब्रेरी लाइब्रेरीज को अगर इनिशियल लेवल पे, वैसे तो लाइब्रेरीज चार प्रकार की है, हालांकि ऐसा कोई सवाल कभी किसी एग्जाम में सवाल नहीं पूछा गया कि पुस्तकालय कितने प्रकार के होते हैं, ये कभी भी सवाल नहीं आया है, यानी कि लेकिन फिर भी जब भी जब लाइब्रेरी की बात करते हैं, टाइप्स ऑफ लाइब्रेरी हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं तो लाइब्रेरीज के प्रकार की बात करते हैं। There are four different types of library, चार मूलतः चार प्रकार की लाइब्रेरी होती है। लेकिन मैंने जब शुरुआत में आपको बताया था तो मैंने आपसे यही कहा था कि शिक्षा के आधार पर पुस्तकालयों का वर्गीकरण किया गया है और शिक्षा दो प्रकार की होती है, जिसमें आपका देखें तो फॉर्मल एजुकेशन होता है या नॉन फॉर्मल, यानी कि औपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा। तो औपचारिक और अनौपचारिक के आधार पर हमने क्लास दो अलग अलग लाइब्रेरीज को बांटा है। एक लाइब्रेरी कौन सी है आपकी, that is known as non formal education या यह कहते हैं फॉर्मल एजुकेशन, है ना। तो एकेडमिक लाइब्रेरी, एकेडमिक लाइब्रेरी कौन कौन सी होती है, तो एकेडमिक लाइब्रेरी होती है आपके स्कूल की, है ना, कॉलेज की, ठीक है, या आपकी यूनिवर्सिटी की। तो ये लाइब्रेरी होती है एकेडमिक। तो इन सब के लिए यानी कि एकेडमिक लाइब्रेरीज के लिए अगर जो अगर बॉडी देखें या ऑथराइजिंग बॉडी देखें तो यहाँ पर दो तरीके हैं ना, तो एक एम एच आर डी है आपका, ठीक है, और दूसरा कौन सा आपका यू जी सी, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारे काउंसिल्स है जो कि एकेडमिक लाइब्रेरी, यानी कि एकेडमिक लाइब्रेरीज को के लिए पॉलिसीज बनाना या उनको फंड्स प्रोवाइड करना, ये सारा काम जो है उनकी पेरेंट इंस्टीट्यूशन का या पेरेंट बॉडी का। लेकिन what about the public libraries, public libraries तो पब्लिक लाइब्रेरीज को फंड्स देना, ठीक है, या इनके लिए क्या बनाना, पॉलिसीज बनाना, इनके लिए गवर्नमेंट ऑफ द किसकी जिम्मेदारी है, तो ये जिम्मेदारी है गवर्नमेंट की। भाई पब्लिक लाइब्रेरी किसकी जिम्मेदारी है, तो पब्लिक लाइब्रेरी किसकी जिम्मेदारी, पब्लिक लाइब्रेरी को फंड्स प्रोवाइड करना या पब्लिक लाइब्रेरी के लिए पॉलिसीज बनाना किसकी जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट की। तो जब जब पब्लिक लाइब्रेरी का नाम आएगा तब तक हम लोग किसकी बात करेंगे, गवर्नमेंट की बात करेंगे। तो गवर्नमेंट ने क्या करता है, अब गवर्नमेंट के पास, अब गवर्नमेंट काम करने का तरीका, गवर्नमेंट क्या बनाती है, गवर्नमेंट क्या बनाती है, मिनिस्ट्री। सरकार क्या बनेगी, मिनिस्ट्री बनेगी। भाई गवर्नमेंट को काम करना है तो अलग अलग क्षेत्रों में काम करना है, तो एजुकेशन के क्षेत्र में काम करना है तो एजुकेशन मिनिस्ट्री है, हेल्थ के सेक्टर में काम करना है हेल्थ मिनिस्ट्री है, है ना। तो ऐसी इंडस्ट्रियल एंड कॉमर्स मिनिस्ट्री, ऐसे हर क्षेत्र के लिए क्या मिनिस्ट्री बना रखी। लेकिन लाइब्रेरीज के डेवलपमेंट के लिए, लाइब्रेरी के लिए पॉलिसी बनाने के लिए, उसको फंड्स प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ने अलग से मिनिस्ट्री नहीं बना के इसको मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अधीन दे दिया। यानी कि ये लाइब्रेरीज का किसके पास है, तो मिनिस्ट्री ऑफ cultural, यानी कि भारत के सांस्कृतिक मंत्रालय के अधीन एक फाउंडेशन बनाया। उस फाउंडेशन का नाम क्या है? RRRLF. समझ रहे हैं? मैं सीधा सीधा कनेक्शन दिखा रहा हूं आपको। तो ये एक्चुअली आपको इस तरीके से पढ़ना होगा। तो पब्लिक लाइब्रेरी जो है, पब्लिक लाइब्रेरी की जिम्मेदारी किसकी, मैंने आपको बताया दिया, लाइब्रेरीज दो प्रकार की, ठीक है, वैसे चार प्रकार की लेकिन दो प्रकार की। पब्लिक को हमने अलग कर दिया और एकेडमिक लाइब्रेरी हमने अलग कर दिया। अब इसके अलावा जो दो और लाइब्रेरी बचती है वो स्पेशल लाइब्रेरी और नेशनल लाइब्रेरी। तो नेशनल लाइब्रेरी भी फिर वापस किसके पास आ गई? गवर्नमेंट के पास। तो गवर्नमेंट के पास, तो यानी कि अगर पब्लिक लाइब्रेरी के साथ साथ मैं किसकी बात करूंगा, नेशनल लाइब्रेरी, तो नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया, तो नेशनल लाइब्रेरी, तो ये भी, ये भी क्या हो गया इसी के साथ, क्योंकि ये भी गवर्नमेंट की होगी ना। तो नेशनल लाइब्रेरी का भी रख रखाव करना, उसके लिए पॉलिसीज बनाना, उसको फंड्स देना, ये भी किसका काम है? गवर्नमेंट का ही है। इसीलिए दोनों के लिए एक ही डायरेक्टर जनरल काम आता है, यानी कि जो director general national library of India का है वहां पर एक उच्च अधिकारी जो है दोनों के ऊपर एक ही होगा। तो जो नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का डायरेक्टर होगा वही RRRLF का भी डायरेक्टर जनरल होगा। इसीलिए तो यहाँ पर बात करते हैं, हमारे गवर्नमेंट के लिए इजी है क्योंकि दोनों ही कहां पर है, नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया भी वेस्ट बंगाल में है, ठीक है, और पब्लिक लाइब्रेरी के लिए जो RRLF बनाया वो भी कहां पर है, वो आपका, वो भी आपका वेस्ट बंगाल में, यानी कि कलकत्ता के अंदर है। तो ये कनेक्शन आपको धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा। और इस तरीके से अगर आप इस मैप के आधार पर ये आपस में कनेक्शन बना के चलेंगे तो आपके लिए मेरे हिसाब से आपको समझना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। बट चीजें मैंने कभी भी देखिए, मैंने कभी ना तो रटा और ना रटने के लिए मैंने किसी को प्रेरित किया, क्योंकि रटने से काम नहीं होगा। आप अगर चीजों में अगर लॉजिक ढूंढेंगे तो लॉजिक से आपको वो चीजें हमेशा याद रहेगी, और जब आपको हमेशा याद रहेगी तो आप स्वयं तो अपना काम हो ही जाएगा, हम किसी और को भी सिखा सकते हैं, बता सकते हैं। तो लाइब्रेरीज की बात कर रहे थे, बेसिक, बेसिक से बेसिक लेवल की मैं आपसे बात करूं कि लाइब्रेरीज बहुत ही फाउंडेशन लेवल पे दो तरह की शिक्षा के आधार पर हमने दो तरह के पुस्तकालयों को विभाजित किया है। पब्लिक लाइब्रेरी अलग हो गई हमारी, एकेडमिक लाइब्रेरी अलग हो गई हमने। तो पब्लिक लाइब्रेरी, पब्लिक मतलब पब्लिक स्कूल है, पब्लिक हॉस्पिटल्स है, तो वो जितने भी सार्वजनिक पुस्तकालय हैं या सार्वजनिक जो सरकार की जिम्मेदारी है ना वही, तो सरकार ने बनाया, उनको एस्टेब्लिश करना, उनको मेंटेन करना सरकार की जिम्मेदारी। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया सरकार की जिम्मेदारी। अच्छा, एकेडमिक के बाद एक और होता है स्पेशल लाइब्रेरी, चौथी लाइब्रेरी। तो स्पेशल लाइब्रेरी जो जहां पर जो उसका पेरेंट इंस्टीट्यूशन होगा वो उसको संभालेगा स्पेशल लाइब्रेरी के बारे में। तो अल्टीमेटली इन सब के ऊपर देख रेख करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर बना रखा है, भारत का सांस्कृतिक मंत्रालय है, और सांस्कृतिक मंत्रालय के अधीन जो है हमने RRRLF की स्थापना करी। तो कब स्थापना हुई, तो अब बात करते हैं इसके एस्टेब्लिशमेंट की, that is स्थापना। क्या कहेंगे इसको, स्थापना। हम बात करें स्थापना की बात करें इसकी RRRLF, ये बात याद रखनी, RRLF की स्थापना की बात करें, ठीक है। तो जब आजादी के 25 साल हो गए, तो आजाद का वो हम 1947 में, ठीक है, 25 साल जोड़ दूंगा, ठीक है, क्या आएगा तो यहाँ पे आजादी के 25 साल जोड़ दिए, क्या होगा 1972। Is it clear? तो आजादी के 25 साल पर जब संपूर्ण देश जो है रजत जयंती मना रहा था, रजत सिल्वर जुबली होती है ना 25 साल में, तो हम लोग कहते हैं हम है ना उस साल international book year, इंटरनेशनल बुक ईयर भी मनाया जा रहा था। और थीम क्या था? तो थीम था बुक्स फॉर ऑल, ठीक है। ये वर्ष हमारे लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। 1972 रंगनाथन की मृत्यु भी इसी साल है ना, लेकिन रंगनाथन की मृत्यु बाद में है, राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन पहले बन गया, ठीक है। तो ये कब बन गया? तो ये, ये बन गया 22 मई, 22 मई, 22 मई को कलकत्ता में, 22 मई 1972 को जो है राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन की स्थापना हुई। और रंगनाथन की मृत्यु इसी साल है ना, कब है? तो ट्वेंटी सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन सितंबर 1972, ये रंगनाथन की मृत्यु डेथ है, ठीक है। तो खैर यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर, बाईस मई उन्नीस सौ बहत्तर को, तो ये जब संपूर्ण देश जो है सिल्वर जुबली मना रहा था, ठीक है, आजादी के 25 वर्ष पर इंटरनेशनल बुक ईयर बन रहा था, बुक्स फॉर ऑल उसका थीम था, ठीक है। तो उसी दौरान जो है 22 मई को क्या बनाया गया, इसकी नींव रखी गई, किसकी? तो राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन की स्थापना की। इसी डेट को, इसी डेट को हम लोग क्या कहते हैं, नेशनल पब्लिक लाइब्रेरी डे के नाम से भी जानते हैं, नेशनल पब्लिक लाइब्रेरी डे के नाम से भी हम इस दिन को जानते हैं। तो ये उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर स्थापना की गई। Now RLF क्या बना, RRLF क्या बना? It is a nodal agency, N O D A, nodal A G E N C, nodal agency इसलिए कहते हैं। नोडल एजेंसी का मतलब ये है कि सरकार और जितनी भी पब्लिक लाइब्रेरीज है उनके बीच में ये नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करता है, ठीक है। RRLF खुद की तरफ से, भाई पैसा, आज अगर पब्लिक लाइब्रेरीज की बात करेंगे तो पब्लिक लाइब्रेरीज को जो फंड्स मिल रहा है या पैसा मिल रहा है तो वो राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन की तरफ से दिया जा रहा है। तो दे, देने वाला राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन, लेकिन वो फाउंडेशन कहाँ से लाएगा? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से। मिनिस्ट्री के पास कहाँ से आएगा? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो मिनिस्ट्री है उसी के थ्रू ये सारे काम किए जाते हैं। अब इसमें समय के साथ साथ कई सारी चीजें मिक्स हो रही है, मतलब नेशनल मिशन ऑन लाइब्रेरीज को के लिए भी नोडल एजेंसी उसको बना दिया, यानी कि आप एक और मिशन है जिसको कहते हैं N L M, national mission on libraries, उसमें भी नोडल एजेंसी कौन है? राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन को बना दिया, ठीक है। तो ये राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन इन सबके लिए काम कर रहा है। जो नेशनल पॉलिसी बनाई गई है जिसको नेपलिस कहते हैं, national policy on library information science है ना, तो नेपलिस, यहाँ पर आप बात करें N A P L I, तो नेपलिस, नेपलिस भी किसके थ्रू है? राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन। तो यहाँ पर मैं ऑफिशियल सोर्सेज बताऊंगा आपको जहां से हम लोग बात करेंगे। जितने किसी भी राज्य में अगर पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट पारित होना है या हो रहा है तो वो भी किसके सहयोग से है? तो राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन के सहयोग से। तो अल्टीमेटली ऑथर्स का रजिस्ट्रेशन करना है तो राजा राम मोहन लाइब्रेरी फाउंडेशन की तरफ से।
कुछ नेशनल लेवल पे कई सारे प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं, टैगोर फेलोशिप चलाई जा रही है, वो भी राजा राम मोहन राय, ऐसे कई सारी चीजें, मतलब मैं आपको कम से कम 8 से 10 चीजें ऐसी बता रहा हूँ जिसके ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। कई सारी मैचिंग नॉन मैचिंग स्कीम के अंतर्गत जो है ग्रांट्स दी जा रही है, तो ग्रांट्स देना वो किसका काम है, वो भी राजा राम मोहन राय फाउंडेशन का, लेकिन वो चेक करेगा भारत में जितने भी राज्य उनको 3 कैटेगरी में डिवाइड किया गया। तो आज की इस क्लास के अंदर ये सारी चीजें जो है थोड़ी सी विस्तार से पढ़ने की कोशिश करते हैं। एक बार मेरे जितने भी साथी हैं, जितने भी साथी लाइव है, आप लाइक बटन को यहाँ पर प्रेस करेंगे। और जी ए सर, डीयू में असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू के लिए कैसे प्रिपरेशन करना पड़ेगा, थोड़ा गाइडेंस कर दीजिए। देखिए यहाँ पर बिल्कुल बहुत बढ़िया, आपने केवीएस की सीरीज देखी, मेरे से जितने भी लोगों ने देखिए डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर जो है अभी फिलहाल रिजल्ट आया है कि कुछ ऐसे मतलब 30-35 शायद पोस्ट है वहाँ पर, और डीयू बड़ा है, डीयू मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी बड़ी है जिसके अंदर लगभग 70 अप्रोक्सीमेट जो है वहाँ का इंस्टीट्यूशंस हैं, लाइब्रेरीज हैं। तो वहाँ पर एक बहुत बड़ी वैकेंसी आपके सामने है जहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, असिस्टेंट लाइब्रेरी के लिए जो है कई लोग जो है शॉर्ट लिस्ट किए गए। कितने मार्क्स हैं उनको ये नहीं बताया गया, लेकिन डीयू ने जो रिजल्ट जारी किया उसमें बहुत सारे बच्चों को मैसेजेस मिले और मेरे पास पिछले 2-3 दिनों में कई सारे फ़ोन कॉल्स आए हैं कि सर डीयू के अंदर अब नेक्स्ट जो है वो इंटरव्यू है, क्योंकि इंटरव्यू के बेसिस पर ही जो है फाइनल सिलेक्शन होना है, तो इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। तो मैंने उनको यही सजेस्ट किया, देखिए हालांकि यूनिवर्सिटी के लिए मैं आपको अगर स्पेशल अलग से सेपरेट वीडियो चाहिए तो मैं आपको यूट्यूब के ऊपर हम लोग सेपरेट वीडियो इसको बिल्कुल डेफिनेटली प्लान करेंगे डीयू का इंटरव्यू जो है, इंटरव्यू के लिए आपको क्या क्या चीज़ें करनी है उसकी बात करेंगे। लेकिन इसके अलावा अगर आपको इन जनरल आपको चाहिए तो मैंने सभी को ये सजेस्ट किया कि इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर केवीएस इंटरव्यू नाम से जो है मेरी सीरीज है जिसके अंदर 4 या 5 वीडियोज़ हैं, वो 4 या 5 वीडियोस आप ज़रूर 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 देख कर जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर उन वीडियोस के अंदर केवल वो किसी भी एग्जाम के लिए, जैसे केवीएस हुआ, एनवीएस हुआ, या आमतौर पर जब जिन एग्जाम्स में इंटरव्यू है, अभी आपका कॉलेज लाइब राजस्थान कॉलेज लाइब्रेरियन का भी आपका जो है आपका इंटरव्यू होना बाकी है, तो नेक्स्ट अभी क्योंकि पेपर्स हो चुके हैं, आपके तीनों पेपर हो गए, अब आपको बहुत जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। रिजल्ट मिलने के बाद आपको शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट्स की एक लिस्ट आपके सामने आएगी, उनको या किन किन को इंटरव्यू के लिए कॉल के लिए बुलाया गया वो सारी चीज़ आपके सामने आएगी। तो वहाँ पर डेफिनेटली जरूरत पड़ेगी तो मैं आपको यहाँ पर इंटरव्यू एक्चुअल में इंटरव्यू कर लेंगे या मॉक इंटरव्यू मैं आपके सामने कर लूंगा किस प्रकार से जो है इंटरव्यू आपका होना है। डेफिनेटली हूबहू उसी तरह के इंटरव्यू होने, क्योंकि पिछली बार भी जब केवीएस के अंदर जो फर्स्ट रैंक रोहित आया था, रोहित ने भी पहले इंटरव्यू से पहले मुझसे जो है पर्सनली मिलकर कई सारी चीज़ें सीखी थी और फाइनली इंटरव्यू के अंदर उसके साथ वही सब चीज़ें, वो केवीएस के अंदर नंबर 1 होल्डर है वो टारगेट अभी प्लेटफॉर्म से फर्स्ट रैंकर है केवीएस का 92.7% के साथ। तो इंटरव्यू के लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी है, केवीएस वाली मेरी सीरीज देख लीजिएगा और जब कभी ज़रूरत पड़ी तो मैं डेफिनेटली जो है आपको इंटरव्यू के बारे में बताऊंगा। एक बार सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं मुझे लाइव, उनसे में से 50% लोगों ने लाइक किया, सेशन को लाइक कर दीजिए। मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो है आपको दिखा रहा हूँ और मैं आपको ये भी तरीका बता रहा हूँ कि अगर इस तरह के टॉपिक्स अगर आपके पास है तो कैसे आपको पढ़ना है, कैसे उसको देखना है, सीखना है। तो RRRLF की बात करें, देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखा भारत के सांस्कृतिक मंत्रालय, इनका लोगो है।
Government of India, Ministry of Culture, Raja Ram Mohan Roy Library Foundation, Ministry of Culture, Government of India के अधीन काम करता है। ये खुद की बिल्डिंग है, यहाँ पर जो दिख रहा है वेस्ट बंगाल कैलकाटा में इसका हेडक्वार्टर है और यहाँ पर आपको सारी चीजें दिख रही है। जी very good, very good, very good. ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगली बात करते हैं। यहाँ पर ये आपका वेबसाइट है आपका जिसमें लिखा हुआ R R L F dot nic dot in, तो national informatics centre nic dot in है आपके। ये वेबसाइट आप सभी लोग आप एक बार जरूर विजिट करें। तो R R L F dot nic dot in है आपका। यहाँ पर साफ साफ तौर पे लिखा हुआ राजा राम मोहन रॉय library foundation, ministry of culture, government of India के अधीन ये काम करता है। यहाँ पर दे रखा है ministry of culture, government of India. ठीक है, तो यहाँ जब जाएंगे आपको तो यहाँ पर आपको मिलेगा home, about, activities, services, public library system, contact, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो वेबसाइट को आप जरूर विजिट कीजिएगा, जहाँ पर इस तरह की चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी।